सात्यों नमस्कार मैं हूँ एड़गट सोक्चोधरी आज हम बात करेंगे भई बेरोजगारी इंडिया में मान लो या पिर आप विदेश में बैठे हो सबसे ज्यादा दुबई में इंडिया लोग बैठे हैं बाकी तो थोड़े थोड़े सबी कंट्रियों में हैं इंडिया म इंडिया की हम बात करें तो इंडिया की आलत उनसे भी ज्यादा खराब है तो आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा इंडिया में साथ यो करोना के अपडेट में आपको बता दूं आलांकि आपको पता ही होगा आज तक की बात करें 17 महीं तक के जो आंगडे हैं इकान मे 1091,000 तक अभी आगडे बहुंच चुके हैं करोना संकरमित में उनमें बात करें जो करोना से रीकावर कर लिये गए हैं वो है 34,000 अभी तक बंदों को रीकावर कर लिया गया लगबग 3,900 के करीब डेथ हो चुकी हैं तो यह मान के चलें कि इंडिया ने चाइना को पिसार द अब भाई विदेश में बैठे हो आप इंडिया आना चाहरे हो कि भाई हमें गौर्मिंट नहीं बलाती गौर्मिंट को आप गालियां दे रहे हो रिजन समझदार होते हैं वो तो थोड़ा सा आलांगी सब समझते हैं लेकिन मजबूरी में हर इंसान चाहता है कि हम तो जल् इंडिया में काम करें हैं। झाहता हैं वो दो दिन पहले तकसी लांग मजबूर थे उनको घर जाना था उनमें 8 अलाग याई आफ परसेंट लोग मजदूर पहुंचे हैं तो आप यह थोड़ा सा अंदाज लगाईए कि जब इंडिया की हालाती है चलो विदेश वाले तो आपना टिगर्ट का पैसा दे रहे हैं कोरूंटाईन का खरक्चा दे रहे हैं फिर भी वह नहीं आ पार है और यहां के लोगों की तो आप समझ लीज़ जा रहे हैं और जोब की अगर बात करें तो 40% वरकरों के पास जोब नहीं है मेरे पास जो आंकड़े निकल के आएं मैं आप लोगों साथ शेर कर दूँ 100 में से 37% कंपनिया ऐसी हैं जो अपने कारीगरों को अपने वरकरों को अपने मजदूरों को अनपेड लिव पे भेज रही है यानि हम आपको सेलरी नहीं देंगे आप छुटी जा सकते हैं 100 में से 37% यानि 40% के करीब आप मान सकते हैं जो बोलती है दखा दे दिया बोले आप अपने घर जाओ हमारे पास कुछ नहीं है जब सही होगा तो आप आ जाना 100 में से 20% कमपनियां ऐसी हैं जो आपको सेलरी रोक रखी हैं कि हम आपको 6 मेने तक तनखा नहीं देंगे 3 मेने तक तनखा नहीं देंगे यानि 2-4-6 मैंने तक आपको सेल नहीं देंगे जब तक ये सिस्टम रूटीन में नहीं आ जाता उसमें 20% कमपनी है चलो ये भी ठीक है कि बहुत चलो 2-4 मैंने तो आदमी सेन भी कर लेता है 24% कमपनी हैं जिनोंने जोब से ही निकाल दिया वरकर्स को कि आप अपने घर जाओ हमारे पास जोब नहीं है 24% सोब में से 24% कमपनी ऐसी निकली है तो उसमें आपसे एक बात कहना चाहरा हूँ कि बहुत सारी कमपनी ऐसी है जो अनपीड लेव पर भेज रही है हमारे पास सेल ली नहीं है हम आपको आगे दे देंगे तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो कि आप इंस्टोल्मेंट में सेल ली दे सकते हो कई कमपनी ओने ऐसा उप्सन करा कि क्यूंकि गोर्मेंट का दबाव पड़ता है ना कि इनको तनका दो तो वो बोलते हैं कि हमारे पास शेली नहीं है या इस्टोर्टमेंट में ले लिजी है जैसे आपकी 2000 शेली है तो आप 700-800 रुबे मेहना लेके उसको आगे तक खीच के लेके जा सकते हो ये रिक्वेस्ट आप कमपनी के साथ कर सकते हो बिल्कुल बिल्कुल जीरो से तो बढ़ी है कि स्टोर्टमेंट में मिल जाए वो भी बहुत अच्छी है ये उप्शन आप अपना सकते हो आलांकि ये सब लोगों पर लागू नहीं होता और कमपनियां भाई नहीं कहना मानती है सुनने में मेरे पास एक न्यूज आयती साथियों की दुबई में आपको पता है बही जो हाई लेवल के जोब है वो विचारे फ्लेट लेके रहते थे अभी उनकी स्तिती तीन मेंने से यह हो गई कि कमपनी ने निकाल दिया कि घर जाओ या फिर जोब से निकाल दिया केरला की कोई कापल है उनके बच्चे भी साथ में बता रहे है फ्लेट का किराय उनके पास देने के लिए नहीं था तो वो कोई बेसमेंट में अंडरकराउंड जो गाडियों की पारकिंग होती है ना रात गुजार रहे हैं पिछले 10-15 दिन से और अभी भी उनका फ्लाइट में नंबर नहीं आपा रहा है जबकि केरला की सबसे ज़्यादा फ्लाइट है तो कहने का मतलब विदेश में बेटे लोगों की भी इस्तिति खराब है इंडियन गवर्मेट ये ने सोचें कि वो विदेश में बेटे हैं तो वो पैसे वाले उनको सुविदाय मिल रही है नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं है उनको भी प्रॉब्लम है लेकिन आप जल्दी से जल्दी अगर सुन ले तो बहुत अच्छी बात है उम्मीद है कि 31 महीं तक कुछ ठीक हो जाए अब आंगडे बढ़ रहे हैं उस बज़े से भाई प्रॉब्लम हो रही है किसी को दोस्त नहीं दे सकते खुद को खुद को इस हैन करना पड़ेगा बसाति आज की अपडेट यही थी मेरे पास जो भी अपडेट थी मैंने आपके लोगों साथ सेर कर दी वीडियो अच्छा लगे लाइक सेर करने के साथ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें साथ में बेल आइकन दबाते हैं ताक